नमस्ते दोस्तों, आशा करती हूँ आप सभी अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। हाजिर हूँ आज एक नई स्टोरी के साथ। आज की स्टोरी कुछ यूँ रही दोस्तों। एक राजा थे, उन्होंने अपने राज्य में घोषणा करवाई कि शांति को लेकर के, पीस को लेकर के जो सबसे अच्छी पेंटिंग बना के लाएगा, राज्य की तरफ से उसको सर्वश्रेष्ठ इनाम दिया जाएगा, ढेरों इनाम दिया जाएगा। राज्य भर के जितने कलाकार थे उन्होंने अपनी सर्वश्रेष्ठ पेंटिंग बनाई और राज दरबार में हाजिर हुए। वहाँ की जो प्रजा थी, वहाँ के जो लोग थे, उन्होंने पेंटिंग्स देखी तो सबकी आँखें खुली की खुली रह गई। सबने अपने दांतों तले उंगली दबा ली। राजा ने भी बड़े ध्यान से, बड़े गौर से एक एक पेंटिंग देखी और उन्होंने लास्ट में दो पेंटिंग्स चुनी, जिसमें से कि एक पेंटिंग को इनाम मिलने वाला था। जो पहली पेंटिंग उन्होंने चुनी वो कुछ इस तरह से थी। एक शांत झील, साफ झील और उसमें नीला नीला आकाश की जो आकृति थी साफ दिखाई दे रही थी। लंबे लंबे पेड़, ऊंचे ऊंचे पहाड़, पहाड़ों पे हरी हरी घास, वातावरण एकदम शांत, कहीं कोई कोलाहल नहीं, कहीं कोई हलचल नहीं। लोगों ने जब देखा तो बड़ा आश्चर्य लगा। उन्होंने बोला, अपने में फुसफुसाहट उन्होंने की कि लगता है राजा इसी पेंटिंग को इनाम देने वाले हैं, ये पेंटिंग तो बहुत सुंदर है। जो दूसरी पेंटिंग थी वो कुछ इस तरह से थी। उबड़ खाबड़ पहाड़, आसमान में उमड़ते घुमड़ते बादल, बिजलियां कड़कती हुई, जो वहाँ पानी था उसमें बहुत ही शोर कोलाहल, तेज़ तेज़ हवाएं चल रही थी। और उसी बीच एक पेड़ पर एक चिड़िया बड़े शांत भाव से, बड़े निर्विकार भाव से अपने घोंसले में अपने बच्चों को दाना खिला रही थी। और उस पहाड़ के तलहटी में, उस मजबूत पहाड़ के तलहटी में दरार से एक छोटा सा पौधा निकल रहा था। लोगों ने कहा, ना ना, इस पेंटिंग को तो इनाम मिलने से रहा, ये पेंटिंग तो शांति की परिभाषा हो ही नहीं सकती है। लेकिन दोस्तों, गेस व्हाट, राजा ने दूसरी पेंटिंग के कलाकार को बुलाया, उनकी भूरी भूरी प्रशंसा की और पीस के लिए, शांति के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार दे करके विदा किया। तो दोस्तों, इस कहानी से मैंने यही सीखा, जो दूसरी पेंटिंग को राजा ने इनाम दिया उससे मुझे यही सीख मिली कि शांति का मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि हमें सब कुछ ज़िंदगी में शांत ही मिले। परिस्थितियाँ विपरीत ज़रूर आएंगी, लेकिन उस चिड़िया की भांति अगर हम अंदर से शांत और निर्विकार रहते हैं तो असल परिभाषा मेरी नज़र में यही है दोस्तों। और विपरीत परिस्थितियों में उस चट्टान की दरार से जो एक पौधा निकल रहा था, उससे यही सीख मिलती है कि परिस्थितियाँ कितनी भी विपरीत हो, अगर उस पौधे की भांति हमें खिलना आता है, ब्लूम करना आता है, अपने आप को ग्रूम करना आता है, तो शांति की असली परिभाषा यही है दोस्तों। आप लोगों ने इस कहानी से क्या सीखा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। आपकी राय का, आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। और ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। अगले फ्राइडे को फिर एक नई कहानी, मनोरंजक और ज्ञानवर्धक कहानी के साथ हाजिर होंगी। अपनों और अपनों का ख्याल रखते रहें। Stay blessed.